हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी लोग जो है अच्छे होंगे। तो मैं देवव्रत राय पश्चिम बंगाल से। दोस्तों, काफ़ी लोगों का ये मैसेज आ रहा था कि सर हमारे अकाउंट्स में जो है मल्टीपल करेंसी चल रहा है, मल्टीपल currency pair चल रहा है और कोई भी एक पेयर के अंदर कोई आज न्यूज़ है तो उस पर्टिकुलर पेयर को हम लोग कैसे ऑफ कर सकते हैं और बाकी को कैसे ऑन छोड़ सकते हैं। तो दोस्तों यही है आज का जो है मेन टॉपिक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मोबाइल से आप कैसे ऑपरेट कर सकते हो, अपने वीपीएस को ऑन कर सकते हो, इसके अंदर चेंजेस कर सकते हो, सारा का सारा कुछ जो है मैंने ऑलरेडी वीडियो में बताया था। तो चलिए आज मैं स्टार्ट करता हूँ। यह है माइक्रोसॉफ्ट रिमोट डेस्कटॉप। अगर आप एप्पल के डेस्कटॉप से करते हो तो मेरा अकाउंट ऑलरेडी लॉगिंग है, तो मैं यहाँ पे लॉगिंग करूँगा। अगर आप लैपटॉप से कर रहे हो या बहन विंडोज़ से कर रहे हो तो आपको सर्च करना होगा रिमोट डेस्कटॉप, तो वहाँ पे जाके आपको लॉगिन करना पड़ेगा। तो चलिए मैं करता हूँ इसको ओपन। तो यहाँ पे यहाँ पे मैं डबल क्लिक करूँगा, यहाँ पे कंटिन्यू करूँगा कि कोई मेरा जो है वीपीएस ऑलरेडी यहाँ पे लॉगिंग है। तो दोस्तों ये आ गया मेरा जो है डैशबोर्ड और वीपीएस के अंदर मैं हूँ, ठीक है। यहाँ पे मेरा वन थाउजेंड डॉलर का अकाउंट चल रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो। लास्ट में zero one zero zero one six one का अकाउंट है, पाँच मिनट टाइम फ्रेम के ऊपर चल रहा है। रोबोट जो है दोस्तों यहाँ पे ऑटो ट्रेडिंग ऑन है। अभी मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ, ठीक है, तो इसको मैं करता हूँ मिनिमाइज़ और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। सो फ्रेंड, आज जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ आज है पच्चीस तारीख, तो छब्बीस तारीख को आप देख सकते हो कि एयूडी के ऊपर न्यूज़ है। तो न्यूज़ के ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया था, अगर नहीं देखा तो आप वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों जितना भी आप रोबोट से ट्रेडिंग करो न्यूज़ का इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा पड़ता है। तो काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि सर मेरा अकाउंट जो है काफ़ी ज़्यादा सेफ़ रखना है, हमें ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है, तो न्यूज़ को भी फॉलो कीजिएगा। जैसे कि आप देख सकते हो कि एयूडी के ऊपर न्यूज़ है, सीपीआई का डेटा है। तो हम चाहते हैं कि छब्बीस तारीख मतलब कल जो एयूडी का पेयर है उसको हम ऑफ रखें, ठीक है, और बाकी जो भी पेयर चल रहा है उसको हम चलने दें जैसे चलना है, ठीक है। तो बस हमने न्यूज़ देख लिया, न्यूज़ कैसे देखना है ऑलरेडी मैंने आप लोगों को बताया था काफ़ी वीडियोस में। तो दोस्तों मैंने जो है अपना वीपीएस को अगेन ऑन किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं AUD, USD and NZD JPY के ऊपर चल रहा है और एयूडी के ऊपर न्यूज़ है। ये न्यूज़ के ऊपर आपको ऑफ रखना है या ऑन रखना है ये आपके ऊपर है, लेकिन मेजर मेजर जो न्यूज़ रहता है उसमें ऑफ करना मेरे हिसाब से सही रहता है, ठीक है। तो अभी मैं आपको जो है पर्टिकुलर दो अकाउंट्स चल रहा है, दो करेंसी चल रहा है, यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों का तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस तक भी चल सकता है। तो पर्टिकुलर इस अकाउंट को मैं बंद करूंगा। तो सबसे पहले जो नियम है इसका, किस तरीके से हम लोग बंद रख सकते हैं पर्टिकुलर पेयर को, तो यहाँ पे आप जाइए ऑटो ट्रेडिंग को जो है यहाँ से एक बार ऑफ कर दीजिए। एक बार क्लिक करेंगे तो ऑफ हो जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ पे जो भी एयूडी यूएसडी के अंदर जो पेयर चल रहा है इसको जो है आपको लॉस में बुक करना पड़ेगा। हाँ दोस्तों, कुछ कुछ चीज़ आपको जो है, अगर आप चाहते हो कि आपको जो है इस पेयर को हटाना है तो जितना भी फ्लोटिंग लॉस है उसको आपको जो है लॉस में बुक करना ही होगा, ठीक है। तो ए यू डी के पेयर में ज़्यादा ज़्यादा कुछ तो मेरा है नहीं, दस बारह डॉलर होगा। तो मैं जस्ट मैं क्यों क्योंकि मैं ऑन रखूँगा शायद, ठीक है, बट मैं आप लोगों के लिए मैं थोड़ा सा लॉस कर लेता हूँ। यहाँ पे सिक्स डॉलर का मैं लॉस करूँगा। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद क्लोज़ करेंगे, इसके बाद ओके करेंगे। तो यहाँ पे जितना भी A U D U S D का पेयर चल रहा है इसको मैं सारा का सारा को जो है क्रॉस कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे और भी चल रहा है, आप देख सकते हो A U D U S D का पेयर। ओके, इसको मैं ऑफ़ करूँगा। बाद में ये मत बोलिएगा कि सर आपका अकाउंट मैंने देखा आ, कि यहाँ पे लॉस बुक कर रहा है, ये कर रहा है, ये नहीं है। मैं वीडियो बनाने के लिए जस्ट आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। और एक यहाँ पे है देखिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स डॉलर का, यहाँ पे भी जो है मैंने इसको क्लोज़ किया, क्योंकि सारा मेरा ये अकाउंट जो है काफ़ी सारे लोगों के पास है, तो काफ़ी बाद में कमेंट करेंगे कि वो आपने लॉस में बुक किया, आपका रोबोट तो लॉस में बुक नहीं करता है। तो मैं वीडियो बना रहा हूँ और आपको दिखाने के लिए ये मैंने लॉस बुक किया, ठीक है। तो आपने क्या किया सर, आपने किया ऑटो ट्रेडिंग को ऑफ, और आपने क्या किया जो रनिंग ट्रेड है ए यू एस डी या जो भी पेयर का ऑफ ऑफ करना चाहते हो उसका जो भी करंट पेयर में ट्रेड चल रहा है उसको आपने कर दिया क्रॉस, मतलब लॉस में बुक। उसके बाद जो यहाँ से चार्ट जो आप देख रहे हो, ठीक है, इस चार्ट को भी आपको जो है ऑफ करना होगा, मतलब काटना होगा। देखिए यहाँ पे A U D U S D लिखा हुआ है तो इसको आपने ऑफ कर दिया। और ये काम जब भी आपका कोई न्यूज़ है, मान के चलो रात को नौ बजे, तो आपको दिन में कभी भी तीन चार घंटे पहले इसको ऑफ कर देना है, ठीक है, समझ गए। जो न्यूज़ का टाइमिंग है उस न्यूज़ के टाइमिंग से कुछ घंटे पहले आपको ये काम करना है। तो ये मैंने चार्ट ऊपर क्रॉस नहीं है, इसको मत हटाइएगा, ये नीचे वाला जो छोटा सा क्रॉस है इसको हमने कर दिया क्रॉस। देखिए यहाँ पे A U D U S D का पेयर जो हट गया है and N Z D J P Y का सिर्फ और सिर्फ पेयर चल रहा है। तो इसको फटाफट आपको ऑन कर देना है और ये चीज़ फटाफट आपको करना है, ठीक है। तो ये ऑन कर दिया। अभी मान के चलो आपका जो भी न्यूज़ का इम्पैक्ट था, क्योंकि बड़े न्यूज़ का इम्पैक्ट कुछ घंटे तक रहता है, इवन एक दिन तक भी रह सकता है, दो दिन तक भी रह सकता है। तो आपको नेक्स्ट दिन क्या करना है, जब भी आपको ऑटो ट्रेडिंग ऑन करना है, अभी मैं बताऊंगा कैसे आप फिर से जो है ए यू डी यू एस डी का पेयर को लगाएंगे। सिंपल सी बात है, काफ़ी सारा ऑप्शन है, कहीं पे भी आपको छेड़छाड़ नहीं करना है। सिंपल सी बात है, यहाँ पे लेफ्ट साइड में जाइए और यहाँ पे सर्च कीजिए ए यू डी यू एस डी। तो मैं सर्च करूंगा ए यू डी यू एस डी को, देखिए यहाँ पे मिल गया ए यू डी यू एस डी। यहाँ पे राइट क्लिक कीजिएगा, ठीक है, और यहाँ पे देखिए न्यू ऑर्डर और चार्ट विंडो। चार्ट विंडो में हमें जाना है, ठीक है। यहाँ पे टाइम फ्रेम सबसे पहले देखिए एक घंटा ऑटोमेटिकली सिलेक्ट किया हुआ था, लेकिन हमें जो है पाँच मिनट में क्लिक करना है, क्योंकि हमारा रोबोट जो है पाँच मिनट टाइम फ्रेम पे काम करता है। अच्छा, ठीक है। तो बस इतना सा करने से जो है आपका ऑटो ट्रेडिंग स्टार्ट नहीं होगा। तो आपको क्या करना होगा, कुछ सेटिंग्स में चेंज करना होगा, ठीक है। तो नॉर्मल सी बात है, यहाँ पे आप देखिए एक्सपर्ट एडवाइस लिखा हुआ है और उसके नीचे आपका आईडी नंबर लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कर देना है डबल क्लिक, ठीक है। और यहाँ पे जो है अबाउट सेक्शन में आपको जाना है, जो भी यहाँ पे कुछ आप कर नहीं सकते हो। कॉमन के अंदर जाना है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए अलाउ लाइव ट्रेडिंग, इसको आपको क्लिक करके, ऑलरेडी क्लिक होगा, नहीं होगा तो क्लिक कर दीजिएगा। और इसमें अलाउ डी डबल एल इनपुट्स, इसको भी आपको चेक इन करना है। चेक इन करने के बाद इनपुट सेक्शन में आपको जाना है और यहाँ पे काफ़ी सारा ऑप्शन है, किसी ऑप्शन को भी छेड़छाड़ मत कीजिए, जो भी मैं कह रहा हूँ उतना ही कीजिएगा। तो मैक्सिमम लॉट साइज देखिए 0.01 से अपना स्टार्ट होता है और मैक्सिमम रिस्क 0.01, 0.01। यहाँ पे टेक प्रॉफिट जो है 20 पिप्स के ऊपर होगा, ठीक है। और उसमें नीचे सबसे नीचे चले जाइए, मैंने कुछ भी चेंज नहीं किया, ठीक है। मैं सिर्फ चेंज करूँगा मैक्सिमम लॉट साइज़ को। यहाँ पे 0.01 है, यहाँ पे मैं 0.07 करता हूँ और इसको मैं बाहर में एक बार क्लिक किया। तो जो भी मैं कर रहा हूँ अगर समझ में नहीं आ रहा है तो आपको वीडियो एक, एक बार और देखना है। यहाँ पे कुछ भी मैंने चेंज नहीं किया, जो है वैसे ही है। अगर आपको सेटिंग्स का इमेज चाहिए, अगर आपको सेटिंग्स में प्रॉब्लम हो रहा है तो मुझे व्हाट्सअप कीजिएगा या टेलीग्राम कीजिएगा, मैं आपको जो है सेटिंग्स का इमेज दे दूंगा। देखिए Currency pair का सेटिंग्स अलग रहता है, गोल्ड का सेटिंग्स अलग रहता है। यहाँ पे मैं Currency pair का सेटिंग्स आप लोगों के सामने करके दिखाया, ठीक है। तो यहाँ पे बस आपका हो गया काम और यहाँ पे कर देना है ओके। तो ओके जब भी करेंगे तब आप नीचे देखेंगे ए यू डी यू एस डी का पेयर लगना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये मैंने कर दिया ओके, क्योंकि ऑलरेडी ऑटो ट्रेडिंग ऑन है तो मैं सिंपली इसको करूँगा ओके। और यहाँ पे देखिएगा अभी जो है ए यू डी यू एस डी का पेयर लगना स्टार्ट हो जाएगा। तो ले गया ना ए यू डी यू एस डी का पेयर, देखिए यहाँ पे विद इन सेकेंड ही जो है एक बाई का और एक सेल का जो है आपका स्टार्ट हो गया। तो जब भी आप अपना एम टी फोर में देखेंगे या यहाँ पे देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपका रोबो जो है ऑन है, इवन काम कर रहा है। दोस्तों अभी आपने सब कुछ देखा, ट्रेड वगैरह तो हो गया है, सब कुछ ओपन हो गया है, सब कुछ सही टनाटन काम कर रहा है। तो अभी लास्ट में एक ही काम रहता है, क्योंकि मैं एप्पल के लैपटॉप से कर रहा हूँ तो यहाँ पे थोड़ा प्रोसेस अलग है। लैप एप्पल के लैपटॉप से कर रहे हो तो यहाँ पे आपको जाना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे राइट में जो ऑप्शन है ना, क्लिक है ना, यहाँ पे कभी भी क्रॉस मत कीजिएगा, क्योंकि इस विंडो से तो आपको निकलना भी पड़ेगा ना, तो इस तरीके से मत निकलिएगा। यहाँ पे देखिए मिनिमाइज़ का ऑप्शन है, ठीक है, यहाँ पे मिनिमाइज़ कीजिएगा और उसके बाद इसको क्रॉस कर दीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एप्पल में लेफ्ट साइड में रहता है, लेकिन ज़्यादातर लोग विंडोज़ यूज़ करते हैं तो मैं विंडोज़ वाले को लिए बता रहा हूँ। तो विंडोज़ जब भी आप ओपन करेंगे तो मिडिल में देखिए, इस मेरा माउस पे देखिएगा, यहाँ पे मिडिल में आपका राइट का ऑप्शन रहेगा। तो राइट में क्लिक करके, क्रॉस में क्लिक करके मिडिल में यहाँ पे एक क्रॉस का बटन आएगा, तो क्रॉस में क्लिक कीजिएगा तो एक ऑप्शन आपको इंग्लिश में बताएगा कि यहाँ पे अगर आप क्रॉस करेंगे तो ये वीपीएस के अंदर जितना भी प्रोग्राम है ये रनिंग रहेगा। तो ये एक छोटा सा इंटीमेशन आपको देगा, तो इसको क्रॉस करके आप निकल जाओ। कभी भी राइट साइड का जो भी क्रॉस आप देख रहे हो यहाँ पे मत क्लिक कीजिएगा, क्योंकि आपका चार्ट बंद हो जाएगा, फिर ट्रेड नहीं लेगा। तो आपको हमेशा ही जो है, अगर आप विंडोज़ यूज़ कर रहे हो तो मिडिल में जो क्रॉस रहेगा उसको ऑफ करना। अगर ये लैपटॉप से आप एप्पल के लैपटॉप से कर रहे हो तो यहाँ पे आप करिए क्लिक, उसके बाद देखिए लेफ्ट साइड पे इसमें क्रॉस कर दीजिएगा तो वो ऑटोमेटिकली नीचे चलता रहेगा। वीपीएस लेने का हमारा मतलब ही ये रहता है कि हमारा इंटरनेट हमेशा जितना टाइम के लिए हमने वीपीएस लिया है, मान के चलो छः महीना, तो आपको हमेशा लैपटॉप या डेस्कटॉप ओपन करने की ज़रूरत नहीं, वीपीएस के अंदर इंटरनेट रहता है, तो वो जो है आप यहाँ से क्रॉस भी कर देते हो तो वीपीएस आपके अंदर जो है चलता रहता है। ट्रेड करने के लिए हमेशा इंटरनेट की ज़रूरत पड़ता है, तो मैं लैपटॉप ऑफ भी कर दूँगा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। दोस्तों हमने जो है अपने रोबो ट्रेडिंग सर्विस को स्टार्ट किया है, लगभग सात से आठ महीना हो चुका है अपना। थाउजेंड प्लस क्लाइंट्स हमारे पास अभी है जो कि हैप्पी हैं। तो आप भी अगर आपके अकाउंट्स में रोबो को लगाना चाहते हो और एक डिसेंट प्रॉफिट करना चाहते हो रिस्क लेके, तो हमारे जो भी कॉन्टैक्ट डिटेल्स है ये वीडियो के नीचे रहेगा। तो आज का वीडियो तो सिंपली था जो मैंने आपको दिखाया कि किस तरीके से ये आप कैसे ऑन या कैसे ऑफ कर सकते हो। तो थैंक यू दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू दोस्तों वीडियो को देखने के लिए।